दोस्तों, ऐसे चार वेब शो बताता हूँ जिसमें आपको अल्टीमेट एडवेंचर और ड्रामा देखने को मिलेगा और ये सभी शो आपको हिंदी में देखने को मिल जाते हैं। फर्स्ट है दोस्तों वन पीस। शो में हमको पास्ट का समय दिखाया जाता है जब समुद्री डाकू समुद्र पे राज करते थे और यहाँ एक समुद्री डाकू होता है जिसका नाम गोल्ड रॉजर है और उसको नौसेना पकड़ के सबके सामने मार देती है। पर यहाँ पे जो रॉजर है वो मरने से पहले अपने समुद्री खजाने के बारे में सबको बता देता है और उसको खोजने को कहता है। और स्टोरी अब प्रेजेंट में आती है जहां हम एक लफी नाम के बंदे को देखते हैं और वो उस खजाने को खोजने के लिए निकला हुआ है और साथ में वो ऐसे लोगों की तलाश कर रहा होता है जो उसको खजाने तक पहुंचाने में उसकी मदद करें। अब आगे शो में लाफी को खजाना मिल पाता है या नहीं और शो में आगे क्या होता है ये सब हमको एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। ये शो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा एडवेंचरस और इंटरटेनिंग है और आईएमडी पे इसको 8.5 की रेटिंग मिली हुई है। ये शो दोस्तों 2023 पे नेटफ्लिक्स में आया था, जिसको आप हिंदी में देख सकते हैं। सेकंड शो है दोस्तों लोकी। इस शो में दोस्तों हम लोकी यानी टॉम हिडलस्टोन को देखते हैं, जिसने दोस्तों एवेंजर में टेसरेक्ट को चुराया था और वो भाग रहा होता है, लेकिन वो एक टाइम ट्रेवल लूप में फंस जाता है और इस लूप में दोस्तों उसको टाइम ट्रेवल अथॉरिटी पकड़ लेती है और उसको टाइम से छेड़छाड़ करने के जुर्म में मारना चाहती है। लेकिन यहाँ इसको एक शख्स मिलता है जिसका नाम मोबियस है और वो उसको किसी तरह बचा लेता है ताकि वो इसकी मदद से ऐसे वेरिएंट को पकड़े जिसको टीवीए नहीं पकड़ पाती है। अब लोकी टीवीए में किस तरह सर्वाइव करता है और आगे इसके साथ क्या क्या होता है ये सब हमको इस शो में एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। ये शो दोस्तों डिज्नी पे 2021 में आया था और इसको आईएमडी पे 8.2 की रेटिंग मिली है। थर्ड है दोस्तों the Lord of the Rings. Show में दोस्तों एक एल्फ है जिसका नाम गैलेड्रियल है और वो एक डार्क साइड के बंदे को खोज रही है जिसका नाम सावरोन है, क्योंकि एक जंग में इसके भाई को सावरोन ने मार दिया था। शो में दोस्तों हमें और भी कई सारे किरदार नजर आते हैं जिनकी अपनी अपनी स्टोरी चल रही है और वो किसी न किसी तरह से एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। और दूसरी तरफ जो डार्क साइड का बंदा है वो हर तरफ अपनी हुकूमत चाहता है, जिसके कारण शो में किरदारों की जंग चलती रहती है। अब आगे शो में क्या क्या होता है और गैलेड्रियल सावरोन को पकड़ पाती है या नहीं, ये सब हमको शो में देखने को मिलेगा। और ये शो दोस्तों प्राइम वीडियो पे हिंदी में अवेलेबल है। फोर्थ शो है दोस्तों मेंडोलियन। शो में दोस्तों हमको कई तरह के लोग नजर आते हैं जो अलग अलग प्लानेट पे रहते हैं और यहाँ हम एक बंदे को देखते हैं जो किसी साम्राज्य से बिलोंग करता है और वो ऐसे लोगों को पकड़ता है जिन पे किसी तरह का इनाम है, जिसके बदले इसको पैसे मिलते हैं। अब इसको एक ऐसे शख्स को पकड़ने की जवाबदारी मिलती है जिसके पीछे कई सारे लोग लगे होते हैं और ये किसी तरह उसको ढूंढकर उसके ठिकाने तक पहुंच जाता है। लेकिन इसको यहाँ पता चलता है कि जिस शख्स को ये लाने गया था वो एक बच्चा है और किसी दूसरे प्लानेट से है। अब ये जब उसे साम्राज्य को देने जाता है तो इसकी फीलिंग उस बच्चे के साथ कनेक्ट हो जाती है और ये साम्राज्य के कई सारे लोगों को मार के बच्चा वहां से चुरा लेता है। लेकिन अब इसके और बच्चे के पीछे कई सारे लोग लग जाते हैं जो किसी भी तरह बच्चे को पाना चाहते हैं, क्योंकि साम्राज्य इन दोनों को भगोड़ा मान के इन पे इनाम रख देता है। अब ये किस तरह उस बच्चे को बचाता है और अब आगे इसके साथ कैसी सिचुएशंस आती है और ये बच्चे के साथ किस तरह अपनी बॉन्डिंग बनाता है, ये सब हमको इस शो में एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। ये शो दोस्तों आपको डिज्नी पे हिंदी में देखने को मिल जाएगा।